में टेक्स लगेगा मेरा एक प्रस्ण है गुर्देव मैंने निकट से काफी मैं जब भी आपके एड़गेद होता हूँ पढ़ने की कोशिश करता हूँ जब लोग प्रस्ण करते हैं मैं देखता हूँ आप गुरु की भुमीका में होते हैं अभीभावक की भुमीका में भी होते हैं पिता की भुमीका में बड़े भाई की भुमीका में और कभी-कभी मैंने देखा है आप मित्र बन करके भी नई पीडी का मालदर्शन करते हैं इतनी करोणा बर्षाते हैं सब पे लेकिन अपने आप पे करोणा करने में कंजूसी क्यों करते हैं न कोई खाने का ठिकाना है न कोई शोने का ठिकाना है प्रश्ण को ही खतम करूं जानता हूं कि इनकी प्रशंता से आपकी प्रशंता बढ़ती है पर ये राज ये नुश्का हमें भी बताएं कि वो क्या राज है कि इतने श्रम के बाद भी आप उस तरह से प्रस्थुत होते हैं आपने रहस्य कई रहस्य को रहस्य रहने दीजिए प्रेम को प्रेमी रहने दीजी कोई नाम ना थी अब देखी चंद्र मां कितना चमकता पूर है अगर किसी नालायक को संगायक, विनायक या नायक बनना हो, तो उसको ध्यान और अध्यात्म में क्या नुश्का आपनाना चाहिए। आप तो इतने दुनिया में इतना घूम घूम के एक रांती लेके चले हैं, वैसे इतने सारे बंदिश होने के बावजूत आपने कहां नहीं, धर्म के प्रचार के लिए हमें चलना हैं। वह हिंमत करके आप जो चले हैं, आप इसे करते रहें। आप जमाना था गुर्देव जब हाती पर सवारी करते थे, ओंट पर करते थे, बैल पर करते थे, बोडे पर करते थे, वह जिवित प्राणी थे, तो उसमें हिंसा का भाव। अब विज्ञान आगे बढ़ गयार आप तो गुर्देव कहते हो कि अध्यात्म और विज्ञान एक दूसरे के विरोधी नहीं, पूरक है उनका समझ में करके समझ के साथ चलना चाहिए, पहले तो कहते हैं कि पानी को शोद करके, पानी को कपड़े में शोद करके पीना चाहिए, अब क्या करते हैं, नल में कपड़ा बांदेते हैं, अब वो नल के कपड़े के ऊपर जाके मक्की बहर जाती है, दूल बहर जाता है, अपना उद्देश तो क्या पानी को शुद्ध पिना अब वो गंदे कपड़े से पानी जब निकलता है कि वो देश ही खतम हो गंदा हो गया तो इसलिए अध्यात्म को अपने ग्रंतों को समझ के साथ करना उसमें आप अगरसर होके कर रहे हैं पहले संथे जो मुनी जी हैं जो समंदर पार करके गए सब दुनिया में सब देश में गए तो इसलिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई देखिए चांद ऊपर उठी गया अचा चांद और सूरज मिल जाए तो अमावस्य हो जाता है आज तो पोड़ी भाए सूरज को सूरज रहते अभी बज़र के साथ अंत में मैं संपन कर रहा हूं गुर्देव एक परमिसन में आज आप से चाहता हूं किसी दिन जब आपका मंदिल करे एक दिन मुझे प्रस्ण उतर का पूरा एक सत्र का आउसर दीजिए आप कहींगे हलका प्रस्ण में पहले भी दिखा लूँगा और नहीं कि कैतेर उसी समय हम लाइक करें नहीं नहीं कोई अज़ तक कोई भी हमारी जो संभाशन है पहले प्रिपेर नहीं करता हूं। वो प्रभावी होता है गुर्दे वो नैचुरल भी होता है प्रभावी। आपने गुर्दे एक पानी वाली बात की। मैं गोर्षा लगया था जो चित्र लगे हुए हैं उसमें एक बात थी कि भस्म गाय के गोबर की भस्म पानी में डालने से क्या और आपको निवेदन कुरू गोर्देव। प्रहं में को अचित करने की ने यहां में अपने जीवन काल तक पहले की भी every प्रणावी थी। गुर्देव आपने कृपा की और आप्सर्टिया बहुत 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 बहुत